ओम स्री गनी साय नमदोस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दस जुलाई सौंबार के रासी फल के बारे में की यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान नेना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थगी महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तो साती सात भूमी भवन वाहन आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकोन और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहता प्रदान करेगी बड़े वज्रुगों का इश्न है और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तो साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थे आज उसमें आपको सफलतावस्य मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्य रखता है नोकरी के लिए दी गई प्रितियोगी प्रिक्षा के पेड़नाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एकागर चित रहे आपको सपलता अवश्य ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ ही किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दरसन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे राजनितिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्णे लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहे होगा इक्षित शिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगे और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएगे आपको हर काम बड़ी संजिदगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परिहास वे मनोरंजन आदी के व्यर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बंद रहेगा राज की ए मामलों के कारों में बहुती आपको साफधानी बरतनी कियावर सकता है साथी साथ कोई नया निवेस करनी से पहले आप अच्छी तरे से जांच पढ़तार कर ले इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थ का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी के आवश रकता है अजनवी वे आई परिचित लोगों से वेवार में लेंदेन में साफधानी बरतने की आपको आवश रकता है खर्चों पर भी आप नियन तर्ण रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा साथि साथ घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती है किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई आप रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरे और सैयम बना कर रखना अति आवश शक है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है जीवन साथी वे परिवार जनों का सहयोग आपके आत्मवल वे आत्मविश्वास को बना कर रखेगा और आप तनावमुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधुरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिक्ता पर रहेगा जीवन साथी आपकी परिष्टितियों में पूरी तरह से सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बजुर्गों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्मविश्वास को बना कर रखेगा जहां दोस्तों परिवार में आज सांती का वाता वरन रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर देख खुजियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस्तों बात कर लेते हैं अजब का वे वेसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आस्मिक धनलाब के प्राबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय प्राप्त करेंगे नए कार्ये सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साथिसाथ का रच्छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदोड में व्यतीत होगा दोस्तों साथिसाथ आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड़ मेहनत व्यपरिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिल होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजने भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वेवसाय में नेने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवशक है क्योंकि वर्तवान इस्थिती के कारण कारों के नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जै दोस्तो आज आपका स्वास्थ बहुती अच्छा रहेग आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उड़ जावान महसूस करेंगे साथी साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदीशे निर्वत रहोने के बाद भगवान भुलेनात को तिल और जो अरपित करें और शाति साथ माम मिर्तुंजय मंतर का 108 बार रुद्राक्ष की माला से जाप करें जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों का अंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कारें भगवान भुलेनात के आसरवाद से बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान भुलेनात का असरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भुलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद